Hello guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 17 अक्टूबर तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने को मिलेगा। सेशन की शुरुआत हमेशा की तरह क्वेश्चन ऑफ द डे से करते हैं। पूछ रहे हैं कि बिम्स्टेक में कितने सदस्य हैं, how many members are there in BIMSTEC. तो ऑप्शन है आपके सामने सेवन, एट, नाइन या फिर टेन। तो जल्दी से आप आंसर कर दीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। और इसी तरह क्वेश्चन यदि आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो मैं टेलीग्राम पर जरूर ज्वाइन करें। Current Affairs Funda नाम से हमारा टेलीग्राम चैनल है। S Jaishankar's visit to Pakistan is for which organisations meeting. S Jaishankar ने किस संगठन की बैठक के लिए पाकिस्तान का दौरा किया? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन बी है एससीओ। आपको जानना चाहिए कि भारत के जो एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर हैं एस जयशंकर, ये पाकिस्तान पहुँचे हैं क्योंकि यहाँ पर इस्लामाबाद में शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन यानी कि एससीओ, इसकी twenty third head of government meeting होने वाली है। आपको बता दें भारतीय फॉरेन मिनिस्टर द्वारा ये पिछले नौ सालों में पहली विजिट है पाकिस्तान की। और जयशंकर नूर खान एयरबेस पर उतरे, सीनियर पाकिस्तानी ऑफिशियल्स द्वारा इनको ग्रीट किया गया। आपको बता दें लास्ट टाइम जब कोई Indian foreign minister Pakistan visit किए थे या की थी वो सुषमा स्वराज थी। दिसंबर 2015 की बात है ये, जब ये अफगानिस्तान संबंधित एक कॉन्फ्रेंस में शामिल हुई थी। आपको जानना चाहिए जो ये एससीओ की हेड ऑफ गवर्नमेंट मीटिंग होती है, ये ट्रेड एंड इकोनॉमिक एजेंडा पर बात करती है। जो twenty third meeting of the council of head of government है, इसको चेयर कर रहे हैं पाकिस्तान के prime minister Shehbaz Sharif. Which country is currently facing its first outbreak of the Marburg virus? वर्तमान में कौन सा देश मार्बर्ग वायरस के पहले प्रकोप का सामना कर रहा है? सही आंसर ऑप्शन डी है रवांडा। देखिए रवांडा, रवांडा में जो है पहली बार जो मार्बर्ग वायरस है ये देखने के मिला है। 36 केसेस रिपोर्ट किए गए हैं और 11 फैटेलिटीज़ अब तक हो चुकी हैं, यानी कि 11 लोग मर चुके हैं। आपको बता दें काफ़ी लीथल इलनेस है, वायरस के कारण होती है और जो वायरस इबोला का होता है सेम फैमिली से बिलोंग करता है ये मार्बर्ग वायरस भी। और किसके कारण होता है? जब कोई व्यक्ति डायरेक्ट कांटेक्ट में आता है किसी बॉडीली फ्लूइड जैसे ब्लड, वॉमिट, सलाइवा या फिर और कोई सेक्रेशंस जो कि इन्फेक्टेड पर्सन के द्वारा निकलते हैं, और या फिर फ्रूट बैट के संपर्क में आता है तो उसके कारण भी वायरस हो जाता है। ये एयरबोर्न वायरस नहीं है।
आपको बता दें इसको ट्रांसमिट किया जा सकता है ह्यूमंस में यदि वो माइंस या फिर केव्स के कांटेक्ट में आता है जहाँ पर फ्रूट बैट्स पाए जाते हैं। और इसकी मोर्टेलिटी रेट देखिए आप 88% है, काफ़ी हाई है, यानी कि अगर आ, किसी को हो जाता है तो 88% चांसेस हैं कि वो जो है मर जाएगा। कोई भी वैक्सीन अभी तक इसकी अप्रूवल नहीं हुई है। पहली बार ये उन्नीस सौ सड़सठ में आइडेंटिफाई किया था। और इस वायरस को नाम कहाँ से पड़ा है? ये जर्मन सिटीज़ हैं मार्बर्ग एंड फ्रैंकफर्ट, यहाँ पर लैब वर्कर्स हैं, तो ये इन्फेक्ट हो गए थे जब ये युगांडा में मंकीज़ को हैंडल कर रहे थे। What is the name of the military operation launched by China near Taiwan? चीन द्वारा ताइवान के निकट शुरू किए गए सैन्य अभियान का नाम क्या है? सही आंसर ऑप्शन डी है ऑपरेशन जॉइंट स्वॉर्ड 24B। देखिए चाइना ने एक मिलिट्री एक्सरसाइज लॉन्च की है अपने शिप्स और एयरक्राफ्ट के साथ ही ताइवान के पास, और इसका नाम है ऑपरेशन जॉइंट स्वॉर्ड 24B। तो चाइना की जो पीपल्स लिबरेशन आर्मी है इसने यहाँ पर aircraft carrier, ships, war planes ये सब मौजूद किए हुए हैं और ताइवान को घेरा हुआ है। देखिए पिछली बार भी, पिछले साल की बात है, ताइवान ने इस तरह की एक्सरसाइज की थी और तब एक एग्जाम में पूछा भी गया था एक क्वेश्चन, ठीक है। तो ये जो चाइना ताइवान वाला इश्यू होता है यहाँ से क्वेश्चन पूछ लेते हैं जब कोई मिलिट्री एक्सरसाइज होती है या फिर ताइवान को यूएस द्वारा कोई आ, कुछ वेपन वगैरह दिया जाता है। और इसी साल 23-24 मई को चाइना ने जॉइंट स्वॉर्ड 2024A ये ड्रिल भी पूरी की थी। ताइवान को बोलते हैं हम रिपब्लिक ऑफ चाइना, और जबकि जो चाइना हम जानते हैं उसे बोलते हैं पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना। तो जो ताइवान है रिपब्लिक ऑफ चाइना, ये सेल्फ एडमिनिस्ट्रेटेड सॉवरेन स्टेट है, ठीक है। और चाइना इसको अपना हिस्सा मानता है और कहता है कि एक समय में जो है ताइवान हमारे में ही शामिल हो जाएगा, इसकी कोशिश हम कर रहे हैं। हालांकि ताइवान जो है पूरी तरह से नकारता है इन चीज़ों को, और अमेरिका काफ़ी सहयोग भी करता है ताइवान की ताकि उसकी सॉवरेनिटी बनी रहे। ताइवान को पहले फोर्मोसा बोला जाता था, एक टाइनी आइलैंड है ईस्ट चाइना सी में, और हांगकांग के नॉर्थ ईस्ट में है, फिलीपींस के नॉर्थ में है, और साउथ कोरिया के साउथ में है, जापान के साउथ वेस्ट में है। ये डबल टेन ऑब्जर्व करता है। डबल टेन मतलब अक्टूबर टेन, ये इसका नेशनल डे होता है। Where was the maiden carrier strike group exercise between Indian and Italian navies held? भारतीय और इतालवी नौसेनाओं के बीच पहला कैरियर स्ट्राइक ग्रुप अभ्यास का आयोजित किया गया। सही आंसर ऑप्शन ए है गोवा कोस्ट। देखिए इंडियन नेवी और इटालियन नेवी ने अपनी पहली एक्सरसाइज कैरी आउट की है, ये कैरियर स्ट्राइक ग्रुप द्वारा की गई गोवा कोस्ट पर, और ये सी फेस रही इस एक्सरसाइज का। इसमें आईएनएस विक्रमादित्य और आईटीएस कैवोर ने पार्टिसिपेट किया है, वहीं आईएनएस विशाखापट्टनम और आईटीएस एल्पेनो ने भी इसमें पार्टिसिपेट किया।
When is the International Day for the Eradication of Poverty observed? अंतर्राष्ट्रीय गरीबी उन्मूलन दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है अक्टूबर 17। देखिए International Day for the Eradication of Poverty 17 October को मनाया जाता है। 2024 में इसका थीम है ending social and institutional maltreatment, acting together for just, peaceful and inclusive societies. HDFC Bank's board has approved the 100% stake sale of which subsidiary? HDFC Bank के बोर्ड ने किस सहायक कंपनी की 100% हिस्सेदारी बिक्री को मंजूरी दे दी है? सही आंसर ऑप्शन सी है HDFC Education। देखिए इंडिया का जो लार्जेस्ट प्राइवेट सेक्टर लेंडर है HDFC bank, इसके बोर्ड ने 100% स्टेक सेल जो इसकी सब्सिडरी है HDFC Education, इसे बेचने की मंजूरी दे दी है वमा सुंदरी इन्वेस्टमेंट को। और ये ऑल कैश डील रही है एक सौ बयानवे करोड़ की। और इसी की तरह अब जो HDFC जो है ये इस HDFC bank की सब्सिडरी नहीं है। Etihad Rail recently signed an agreement with which Indian transport infrastructure company? Etihad Rail ने हाल ही में किस भारतीय परिवहन अवसंरचना कंपनी के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? सही आंसर ऑप्शन है राइट्स। देखिए UAE national rail networks developer and operator Etihad Rail और जो हमारे भारत का है राइट्स, इन्होंने एक एग्रीमेंट साइन किया है ताकि यूएई में जो रेलवेज़ और इससे संबंधित इंफ्रास्ट्रक्चर सर्विसेज हैं उनको डेवलप किया जा सके। The partnership aims to leverage the strengths of both entities to explore collaborative opportunities in rolling stock supply lease, rolling stock repair, consulting and project management for railway projects. By what percentage has the average monthly income of rural households grown between 2016-17 and 2021-22 per NABARD survey? NABARD सर्वेक्षण के अनुसार 2016-17 और 2021-22 के बीच ग्रामीण परिवारों की औसत मासिक आय कितने प्रतिशत बढ़ी है? सही आंसर ऑप्शन बी है 57.6%। देखिए जो एवरेज मंथली इनकम है रूरल हाउस होल्ड्स की, ये लगभग सत्तावन दशमलव छः प्रतिशत तक बढ़ गई है अगर हम 2016-17 से लेकर 2021-22 की बात करें। ऐसा कहा है second All India Rural Financial Inclusion Survey जो कि नाबार्ड द्वारा कंडक्ट किया गया। इसमें भी बताया गया है इस टाइम पीरियड में जो एवरेज मंथली इनकम है ये आठ हज़ार उनसठ रुपये बढ़ी है, आ, मतलब आठ हज़ार उनसठ रुपये से बढ़कर बारह हज़ार छः सौ अट्ठानवे रुपये हो गई है। और जो एवरेज मंथली एक्सपेंडिचर है ये भी बढ़ा है, पहले छियासठ सौ रुपये था, अब ये ग्यारह हज़ार दो सौ रुपये हो चुका है। सर्वे में ये भी कहा गया है कि फाइनेंशियल सेविंग्स भी बढ़ी है लोगों की, और जहाँ इक्यानवे सौ रुपीज़ सेविंग की जाती थी वहीं अब तेरह हज़ार दो सौ रुपीज़ की सेविंग की जा रही है। और लगभग छियासठ परसेंट हाउस होल्ड्स ने अपनी सेविंग्स रिपोर्ट किया दो हज़ार इक्कीस बाईस में, जबकि दो हज़ार सोलह सत्रह में फिफ्टी पॉइंट सिक्स परसेंट ने रिपोर्ट की थी।
और ऐसी फैमिलीज़ जहाँ पर एटलीस्ट वन मेंबर इंश्योर्ड है, ये अस्सी प्रतिशत इस तरह की फैमिलीज़ हैं। पहले कितनी थी? Twenty five point five percent. Average size of land holding ये श्रैंक हुआ है, घटा है, वन पॉइंट जीरो एक हेक्टेयर से घटकर ज़ीरो पॉइंट सेवन फोर हेक्टेयर्स हो गया है पाँच साल के पीरियड में। पेंशन कवरेज इंप्रूव हुआ है, उन्नीस प्रतिशत से बढ़कर तेईस दशमलव पाँच प्रतिशत हो गया है हाउस होल्ड्स के लिए। और जो आउटस्टैंडिंग डेट है ये भी बढ़ा है, सैंतालीस प्रतिशत से बढ़कर बावन प्रतिशत हो गया दो हज़ार इक्कीस बाईस में। What is the name of the portable multi-target detonation device launched by Army Chief General Upendra Dwivedi in Gangtok? Gangtok में सेना प्रमुख जनरल उपेंद्र द्विवेदी द्वारा लॉन्च किए गए portable multi target detonation device का नाम क्या है? सही आंसर ऑप्शन बी है अग्नि अस्त्र। देखिए army chief general Upendra Dwivedi इन्होंने अग्नि अस्त्र जो कि एक portable multi target detonation device है, इसको लॉन्च किया है आर्मी कमांडर्स कॉन्फ्रेंस गैंगटॉक में। इस डिवाइस को डेवलप किया है मेजर राजा प्रसाद आर एस ने, जो कि इंडियन आर्मी के कॉर्प्स ऑफ इंजीनियर्स से हैं। और ये एक micro processor based electronic device है जो कि वायर्ड और वायरलेस दोनों ही मोड में कार्य कर सकता है। 2.5 किलोमीटर तक की इसकी रेंज है। Who has been appointed as the Chief Executive Officer of Government E-Marketplace on additional charge? अतिरिक्त प्रभार पर सरकारी ई मार्केट प्लेस के मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में किसे नियुक्त किया गया? सही आंसर ऑप्शन बी है एल सत्य श्रीनिवास। एल सत्य श्रीनिवास इन्हें चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर अपॉइंट किया गया है गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस का एडिशनल चार्ज पर। इनसे पहले इस पद पर प्रशांत कुमार सिंह थे, जो कि अब ministry of new and renewable energy में सेक्रेटरी अपॉइंट हो गए हैं। बात करें अगर हम गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस की, तो ये ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है पब्लिक प्रोक्योरमेंट के लिए। नौ अगस्त दो हज़ार सोलह को इसको लॉन्च किया गया था ministry of commerce and industry government of India के द्वारा। और इसकी ओनर कौन है? G M S P V, special purpose vehicle, जो कि hundred percent government owned non profit company है ministry of commerce and industries government of India के तहत। How much grant funding have the US and India announced for joint research projects in A I and quantum technologies? A I और क्वांटम प्रौद्योगिकियों में संयुक्त अनुसंधान परियोजनाओं के लिए अमेरिका और भारत ने कितनी अनुदान राशि की घोषणा की है? सही आंसर ऑप्शन बी है टू मिलियन यूएस डॉलर। देखिए यूएस और इंडिया इन्होंने टू मिलियन यूएस डॉलर की ग्रांट अनाउंस की है जॉइंट रिसर्च प्रोजेक्ट्स के लिए, जिसमें एडवांस, जिसमें artificial intelligence, quantum technologies for social good, ये सभी आता है। टोटल सेवनटीन प्रोजेक्ट्स हैं और ग्यारह से फोकस कर रहे हैं एआई पर, सिक्स कर रहे हैं क्वांटम टेक्नोलॉजीज पर। What is the name of the company that developed the Starship rocket and its catching technology? उस कंपनी का क्या नाम है जिसने स्टारशिप रॉकेट और इसे कैच करने वाली तकनीक विकसित की है? सही आंसर ऑप्शन बी है स्पेस एक्स।
देखिए स्पेस एक्स ने हाल ही में अपने फिफ्थ टेस्ट में एक मेजर माइलस्टोन अचीव किया है। इसने जो अपना फर्स्ट स्टेज बूस्टर है, ठीक है, इसको जो है कैच किया है, मतलब ये वापस आ रहा था उसको कैच किया और स्टैंडिंग पोजीशन में अर्थ पर उतरा है। मतलब एक रॉकेट भेज दिया पर वो रॉकेट रीयूजेबल है, तो उसका एक हिस्सा नीचे गिरा, उस नीचे गिरते हिस्से को कैच किया, ठीक है, और उसको वापस लैंड किया है अर्थ पर। तो इस तरह का करने वाली ये पहली कंपनी बन गई है। तो सुपर हैवी बूस्टर इसका नाम है जो रिटर्न किया वापस, ठीक है। और इसको किसने पकड़ा? जो इसकी मैकेनिकल आर्म्स हैं, मैकजीला या फिर चॉपस्टिक्स इसको हम कहेंगे। और ये स्टारशिप रॉकेट है, ठीक है, अगर हम इसकी दोनों स्टेजेस की बात करें तो ये 397 फीट टॉल है, यानी कि 400 फीट टॉल आप इसमें कह सकते हैं। इसकी दो स्टेजेस रही, एक तो चला गया ऊपर, एक आ गया नीचे। Which which state has initiated the process of categorizing scheduled caste into four distinct subgroups A, B, C and D? किस राज्य ने अनुसूचित जातियों को चार अलग अलग उपसमूह ए, बी, सी और डी में वर्गीकृत करने की प्रक्रिया शुरू की है? सही आंसर ऑप्शन बी तेलंगाना। आपको जानना चाहिए हाल ही में तेलंगाना गवर्नमेंट ने शेड्यूल्ड कास्ट की कैटेगराइजेशन शुरू की है चार डिस्टिंक्ट सब ग्रुप में A, B, C and D. तो सुप्रीम कोर्ट ने हाल ही में Punjab and Haryana high court का जो जजमेंट है उसको रिव्यू किया था, उसमें अलाउ किया था कि स्टेट्स एस सीज और एस टीज़ को सब क्लासीफाई कर सकते हैं आर्टिकल 14 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन के तहत, उनकी बैकवर्डनेस के हिसाब से। सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा कि जो क्रीमी लेयर प्रिंसिपल है जो कि ओबीसी पर अप्लाई होता है और ये एस सीज और एस टीज़ पर भी अब अप्लाई हो सकता है, यानी कि जो रिजर्वेशन है वो फर्स्ट जनरेशन को मिले, उसके बाद जो फैमिली मेम्बर्स हैं जिन्होंने बेनिफिट्स ले लिया है, ठीक है, उसके बाद फिर जो सेकंड जनरेशन है वो इनएलिजिबल हो जाए। तेलंगाना आपको बता दें ने हाल ही में हाउस होल्ड कास्ट सर्वे भी लॉन्च किया है और आंध्र प्रदेश और बिहार के बाद ऐसा करने वाले तीसरा राज्य है। Which country is second largest supplier of restricted technology to Russia? कौन सा देश रूस को प्रतिबंधित प्रौद्योगिकी का दूसरा सबसे बड़ा आपूर्तिकर्ता है? सही आंसर ऑप्शन ए है इंडिया। देखिए अब भारत सेकंड बिगेस्ट सप्लायर है रिस्ट्रिक्टेड क्रिटिकल टेक्नोलॉजीज का रशिया को, और पहले नंबर पर कौन है? चाइना। जैसे माइक्रोचिप्स हो गया, सर्किट्स एंड मशीन टूल्स हो गया, ये सभी। Union Minister Doctor Jitendra Singh inaugurated India's first demonstration facility for biopolymers in which city? केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने किस शहर में भारत की पहली बायोपॉलीमर डिमॉन्स्ट्रेशन फैसिलिटी का उद्घाटन किया? सही आंसर ऑप्शन ए पुणे। देखिए union minister doctor Jitendra Singh ने इंडिया की first demonstration facility for biopolymers इसको पुणे में इनॉग्रेट किया है और इसको बिल्ड किया गया है प्राज इंडस्ट्रीज़ के द्वारा। आपको बता दें इंडिया की जो बायो इकोनॉमी है ये 2030 में 150 बिलियन यूएस डॉलर से ज़्यादा रही और 2030 तक 300 बिलियन यूएस डॉलर हो जाएगी। हम वर्ल्ड में बारहवें नंबर पर हैं बायोटेक में, एशिया पैसिफिक में थर्ड नंबर पर हैं और भारत लार्जेस्ट वैक्सीन मैन्युफैक्चरर है, थर्ड लार्जेस्ट स्टार्टअप इकोसिस्टम है ठीक है, तो ये सब जो चीज़ें हैं ये इनकी स्पीच में थी, तो एग्जाम में पूछी जा सकती है, इसलिए मैंने यहाँ पर लिख दी। मतलब ये जो लॉन्च के समय जो डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने अपनी स्पीच दी उसमें इन्होंने ये सब बातें बोली। Which fintech company has become the fifth largest UPI ecosystem player in India? कौन सी फिनटेक कंपनी भारत में पांचवीं सबसे बड़ी यूपीआई इकोसिस्टम प्लेयर बन गई है या कंपनी बन गई है? सही आंसर ऑप्शन ए है नावी। देखिए नावी जो कि फिनटेक कंपनी है और फ्लिपकार्ट के फोन को फाउंडर रहे हैं सचिन बंसल की कंपनी है। ये इंडिया की फिफ्थ लार्जेस्ट इकोसिस्टम प्लेयर बन गई है यूपीआई के क्षेत्र में और 120.41 मिलियन ट्रांजैक्शंस जो कि पैंसठ सौ उनचास करोड़ रुपए के हैं सितंबर में, वो इसने रिपोर्ट की है। और यूपीआई में इसका मार्केट शेयर 0.8% है। बेंगलुरु बेस्ड कंपनी है ये और अमेज़ॉन पे का जो यूपीआई वॉल्यूम है, ठीक है, उसको इसने सरपास किया है और फोर्थ पोजीशन पर क्रेड है। फ़ोन पे जो है पहले नंबर पर है, आप सभी जानते हैं, फिर गूगल प्ले, गूगल पे और पेटीएम आते हैं। How many central public sector enterprises in India have Maharatna status including H A L? H A L समेत सहित भारत में कितने केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र उद्यमों को महारत्न का दर्जा प्राप्त है? सही आंसर ऑप्शन सी है 14। देखिए department of public enterprises ministry of finance, इन्होंने हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड जो कि Maharatna central public sector enterprise है, मतलब इसको महारत्न इसको महारत्न का स्टेटस दे दिया है एच ए एल को, और इस तरह से fourteenth central public sector enterprise बन गई है जिसे महारत्न स्टेटस दिया गया है। महारत्न क्वालिफिकेशन के लिए कंपनीज को कुछ क्राइटेरिया होते हैं जो उसे पूरे करने होते हैं, जैसे कि एवरेज टर्नओवर उसका पच्चीस हज़ार करोड़ से ज़्यादा का होना चाहिए, एनुअल नेट वर्थ पंद्रह हज़ार करोड़ से ज़्यादा की होनी चाहिए, नेट प्रॉफिट पाँच हज़ार करोड़ से ज़्यादा का होना चाहिए पिछले तीन सालों में। और अगर हम नवरत्न स्टेटस की बात करें तो जो जिन नवरत्न स्टेटस मिल जाता है उनके पास ये स्वतंत्रता रहती है कि वो एक हज़ार करोड़ या फिर fifteen percent of their net worth किसी सिंगल प्रोजेक्ट में लगा सकते हैं, गवर्नमेंट की अप्रूवल की उसमें नीड नहीं होती है। एच एल की बात करें तो तेईस दिसंबर 1940 को इसकी स्थापना हुई थी बेंगलोर में वालचंद हीराचंद द्वारा। टू द पॉइंट क्वेश्चंस उनके आंसर्स देख लेते हैं। The carat is unit of mass equal to 200 M G. Which country was affected by Typhoon Krathon? Taiwan. Which country hosted G7 leaders call on Middle East crisis? Rome, Italy. Who has been re-elected as Tunisia's president second time? Kais Saied. Which country has planned to cull hundreds of its most majestic wild animals to provide meat for its 1.4 million people who are reeling under the worst drought in century? Answer is Namibia. आप में से कई एस्पिरेंट्स से बिल्कुल सही आंसर किया है, इसी तरह से पार्टिसिपेट करते रहिए। चलिए आज के असाइनमेंट क्वेश्चंस देख लेते हैं, इन्हें आपको अभी कमेंट बॉक्स में ट्राई करना है। Who has been appointed as head coach of Bangladesh men's team? In which Indian state does the Ustad Alauddin Khan festival take place? Where are Hanimaadhoo international airport and Thilafushi artificial island? ये चर्चा में रहे इसलिए पूछा गया। Which states postal circle released a special cover Honouring chairman emeritus of Tata Sons Ratan Tata. Where was the twenty six water energy technology and environment exhibition 2024 held? इन पांचों क्वेश्चंस के आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करने हैं। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा। विजेता बैच जो कि बैंकिंग अवेयरनेस स्पेशल बैच है हमारा कंप्लीट अवेलेबल है Current Affairs Funda ऐप पर, इसे आप प्राप्त कर सकते हैं केवल थ्री डबल नाइन में एक साल की वैलिडिटी के साथ। जितना भी मटेरियल है वो आप इसमें डाउनलोड कर पाएंगे, प्रिंट आउट निकलवा पाएंगे। टोटल थर्टी लेक्चर्स हैं वीडियो फॉर्मेट में और पीडीएफ फॉर्मेट में, जिसमें कंप्लीट बैंकिंग अवेयरनेस तो है ही, साथ ही इंडियन इकोनॉमी के की कंसेप्ट भी मैंने पूरे कराए हैं ताकि एसएससी रेलवे के एग्ज़ाम वाले जो एस्पिरेंट्स हैं उनको भी फ़ायदा हो सके, और इंश्योरेंस का भी एक पूरा चैप्टर इसमें इंक्लूड है। तो काफ़ी फ़ायदेमंद होने वाला है, न केवल आपके मेंस एग्ज़ाम में बल्कि इंटरव्यू के लिए भी। यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF, monthly PDF और महीने के banking and economic awareness PDF चाहते हैं तो Current Affairs Funda का वन ईयर मेंबरशिप प्लान आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। आपको बता दें इस वन ईयर मेंबरशिप प्लान के तहत जितना भी हमारा पीडीएफ कंटेंट है वो हम आपको एक साल तक के लिए प्रोवाइड कराते हैं, जिसे आप डाउनलोड कर सकते हैं, प्रिंट आउट भी निकलवा सकते हैं। इसके लिए चाहते हो आप Current Affairs Funda ऐप को यूज़ कर सकते हैं या फिर अपने लैपटॉप या सिस्टम की मदद से वेब लॉगिन भी कर सकते हैं। कोई भी आपका एग्जाम हो, बैंकिंग, एसएससी, रेलवे या फिर स्टेट पीसीएस, जहाँ पर भी जनरल अवेयरनेस या Current Affairs पूछे जाते हैं, सभी एग्जाम्स के लिए हमारा पीडीएफ कंटेंट काफ़ी यूजफुल है। इसमें आपको कैटेगरी वाइज क्विज भी प्रोवाइड करा रहे हैं, तो एक बार अगर आपने हमारे Current Affairs पढ़ लिए, उनके बाद इन क्विज को अटैम्प्ट किया, तो यकीन मानिए आपका Current Affairs सेक्शन काफ़ी स्ट्रॉन्ग हो जाएगा, काफ़ी अच्छा आप स्कोर कर पाएंगे अपने आने वाले एग्जाम में। तो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर फर्स्ट कमेंट में आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप बाय कर सकते हैं। कोई भी जानकारी चाहते हैं हमारे किसी भी कोर्स से संबंधित तो ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है eight double four eight one six nine one double eight, तो इस पर आप कोर्स की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही Current Affairs Funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं, यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विज हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। Thank you guys.